हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel design idea center में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ब्लाउज़ की किस तरीके से नाप लेके cutting करते हैं फुल डिटेल में समझाऊंगी। तो वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आपको ब्लाउज़ का नाप लेके cutting कैसे करते हैं नहीं आता है तो आप ये वीडियो ज़रूर देखिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे पास ये सिला हुआ ब्लाउज़ है, ठीक है। अब इस ब्लाउज़ का नाप लेके हम इस ब्लाउज़ की cutting करेंगे। ये मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर वाला फैब्रिक है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका नाप देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड, देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं आपको step by step समझाऊंगी फुल डिटेल के साथ। और अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। और वीडियो तो हो सकता है थोड़ा लंबा हो, लेकिन मैं आपको फुल डिटेल में समझाऊंगी, ठीक है। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्या करते हैं, हम इस ब्लाउज़ को खोल के रख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम के फ्रेंड्स इस तरीके से खोल के रखने के बाद में अब हम क्या करेंगे, इस ब्लाउज़ की लंबाई लेंगे। तो यहाँ से सबसे पहले हम इंच टेप को यहाँ शोल्डर से पकड़ेंगे इस तरीके से, और इसकी तैयार लंबाई लेंगे कि ये कितना आ रहा है। तो देखिए इस ब्लाउज़ की तैयार लेंथ है तेरह इंच, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, तैयार लेंथ इसकी तेरह इंच है, ठीक है। तो अगर आप इसके अंदर देखिए, इसके अंदर मैंने तुरपाई रखी है, ठीक है। तो अगर आप ब्लाउज़ के पीछे की तरफ तुरपाई रखते हो तो आपको इसके अंदर दो इंच और ऐड करना होता है, ठीक है। और कई कई लोग होते हैं अस्तर वाले ब्लाउज़ के अंदर तुरपाई नहीं रखते हैं, क्योंकि वो बैक और फ्रंट की तरफ स्टिचिंग भी कर देते हैं। तो अगर आप स्टिचिंग भी करना चाहते हो तो यहाँ पे आप मार्जिन का एक इंच लीजिएगा, ठीक है, एक्स्ट्रा एक इंच लीजिएगा। तो वो मैं आपको बाद में समझाऊंगी। सबसे पहले हम इसका नाप देख लेते हैं, ठीक है। तो इसके पीछे की लंबाई है तेरह इंच। और देखिए अब हम इसके पीछे का गला लेंगे। तो देखिए इसका पीछे का गला है तैयार साढ़े आठ इंच, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे, तो देखिए फ्रेंड्स अब मैंने इसको आगे की तरफ पलट के रख लिया है। तो अब हम यहाँ पे चेस्ट का नाप लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको बंद करके रख लिया है मैंने हुकाई को, ठीक है। फिर हम यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक चेस्ट का नाप लेंगे। तो चेस्ट आ रही है अठारह इंच। तो अब इसको इस तरीके से पलट के इंच टेप को निकालेंगे तो ये टोटल आ रही है छत्तीस इंच। तो चेस्ट छत्तीस इंच आ रही है। ये अब हम यहाँ पे नीचे लेंगे कमर का नाप। तो कमर का नाप लेंगे तो नीचे कमर है वो आ रही है साढ़े पंद्रह इंच, ठीक है। तो इस तरीके से इसको भी फोल्ड करेंगे हम, तो ये टोटल हो गई इकतीस इंच, ठीक है। यहाँ पे चेस्ट का नाप ले लिया, कमर का नाप ले लिया। अब हम यहाँ पे शोल्डर का नाप लेंगे, ठीक है। शोल्डर किस तरीके से नापते हैं ब्लाउज़ का वो भी नाप देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम इसको इस तरीके से रख लेंगे ब्लाउज़ को सीधा करके, ठीक है। और यहाँ पे फिर हम यहाँ से शोल्डर का नाप लेंगे। तो शोल्डर आ रहे हैं हमारा नौ इंच, शोल्डर टोटल शोल्डर आ रहे हैं साढ़े नौ इंच, देख सकते हो आप साढ़े नौ इंच हमारे शोल्डर आ रहे हैं, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर वन इंच और ऐड करेंगे, क्योंकि जब हम स्लीव्स जॉइंट करते हैं शोल्डर से, तब शोल्डर और आर्मोल से, तब हमारा half half inch sleeves joint करते हैं तब चला जाता है। तो मार्जिन का हम हाफ हाफ इंच और ऐड करेंगे, तो इसके अंदर एक इंच ऐड करने के बाद में ये टोटल आ गया साढ़े दस इंच, ठीक है। तो साढ़े दस इंच को अब इस तरीके से करेंगे हम फोल्ड, और फिर हमारा शोल्डर आ जाएगा। तो ये टोटल आ गया हमारा साढ़े पाँच इंच, ठीक है, सवा पाँच इंच। और फिर हम यहाँ पे लेंगे आर्मोल का नाप। तो आर्मोल आ रहा है हमारा पौना छः इंच या छः इंच आर्मोल आ रहा है। फिर लेंगे हम आगे का गले का नाप। तो यहाँ से यहाँ तक तैयार हमारा गले का नाप आ रहा है छः इंच, ठीक है, छः इंच। तो देखिए फिर हम लेंगे यहाँ से स्लीव्स की लंबाई। तो स्लीव्स की लंबाई है साढ़े सात इंच, तैयार स्लीव्स की लंबाई है साढ़े सात इंच, और इसके अंदर तुरपाई भी रखी हुई है, तो दो इंच और ऐड करके हम लेंगे साढ़े नौ इंच, ठीक है। और फिर हम लेंगे यहाँ पे मोरी का नाप, इसे मोरी भी कहते हैं, स्लीव्स राउंड भी कहते हैं। तो यहाँ पे स्लीव्स राउंड का नाप लेंगे, तो ये हमारा आ रहा है साढ़े पाँच इंच, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने आपको ब्लाउज़ का नाप लेना बता दिया है कि किस तरीके से ब्लाउज़ का नाप लेते हैं। तो अब हम इसकी, इस ब्लाउज़ का नाप ले लिया है, तो इसका नाप ले लिया है, किस तरीके से नाप लेते हैं मैंने आपको बता दिया है। तो अब हम ब्लाउज़ की cutting करेंगे, ठीक है।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अब इस ब्लाउज़ का हम cutting करेंगे। तो जो मैंने नाप लिया था ब्लाउज़ का, तैयार ब्लाउज़ का, उस हिसाब से इस पर cutting करेंगे। तो देखिए बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको बताऊंगी, फुल डिटेल में समझाऊंगी। अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। step by step समझाऊंगी कि कैसे हम cutting करेंगे। लेस है, इसको खोल लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये लेस हमारी बाजू में अटैच होगी, तो इसको खोल के रख लेंगे। यहाँ पे अस्तर वाला फैब्रिक है तो इसको हम ओपन करके रख लेंगे इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसे फोल्ड करके अपनी तरफ रख लिया है, ठीक है। इधर फोल्डेड साइड है और इधर है ओपन साइड, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि नीचे से कपड़ा सीधा होना चाहिए, ठीक है। फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे लेंथ लेंगे, ठीक है। तो तैयार ब्लाउज के हिसाब से लेंथ थी हमारी तेरह इंच, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप नीचे तुरपाई रखते हो, अगर आप नीचे तुरपाई रखते हो तो आप दो इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा मार्जिन का, क्योंकि डेढ़ इंच हमारा तुरपाई के अंदर चला जाता है मार्जिन और हाफ इंच बचता है जो बैक और फ्रंट के हम शोल्डर जॉइंट करते हैं तब उसके अंदर चला जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से तैयार ब्लाउज़ की लेंथ हमारी तेरह इंच ही रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप तुरपाई रखते हो तो पंद्रह इंच लीजिएगा, या फिर अगर आप स्टिचिंग करना चाहते हो नीचे की तरफ, तुरपाई नहीं रखते हो तो आप सिर्फ एक इंच मार्जिन का लीजिएगा, ठीक है। तो इससे हाफ इंच तो स्टिचिंग में चला जाएगा और हाफ इंच शोल्डर जॉइंट करते हैं तब चला जाएगा, ठीक है। तो देखिए मैं इस ब्लाउज़ के अंदर मैं रखूँगी तुरपाई, तो यहाँ पे मैं रख रही हूँ दो इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ मार्जिन का। तो तेरह में मैंने दो इंच और बढ़ा के लिया है, तो यहाँ पे पंद्रह इंच पे मैं मार्क कर रही हूँ, ठीक है। पे अब हम लेंगे शोल्डर। तो देखिए हमारे ब्लाउज़ के शोल्डर जब नापे थे तो वो आए थे दस, साढ़े दस इंच, क्योंकि साढ़े नौ इंच तैयार थे और एक इंच हमने और ऐड किया, क्योंकि हमारे जब स्लीव्स जॉइंट करते हैं तो उसके अंदर भी हाफ हाफ इंच मार्जिन का चला जाता है, तो इसीलिए एक इंच ऐड करने के बाद में हमारा जो शोल्डर है वो आया था साढ़े पाँच इंच, ठीक है, सवा पाँच इंच या साढ़े पाँच इंच। तो यहाँ पे मैं साढ़े पाँच इंच ले रही हूँ शोल्डर, ठीक है। तो साढ़े पाँच इंच शोल्डर लिए हैं मैंने। और फिर लेंगे आर्मोल, तो आर्मोल आया था छः इंच, आप चाहे तो पौना छः इंच भी ले सकते हो।
तो यहाँ पे मैं छः इंच ले रही हूँ। आर्मोल आया था छः इंच। फिर हम लेंगे चेस्ट का चौथा भाग। तो यहाँ पे हम लेंगे चेस्ट का चौथा भाग। तो चौथा भाग कैसे निकालते हैं, देखिए हमारा जो चेस्ट है वो आई थी अड़, तो चौथा भाग कैसे निकालते हैं, देखिए इस इंच टेप को हम करेंगे फोल्ड। तो मैंने इसको दो बार फोल्ड किया। इस इंच टेप को करेंगे फोल्ड, तो ये मैंने एक बार फोल्ड किया, ठीक है, और फिर इसको करेंगे दूसरी बार फोल्ड। तो इस तरीके से हम चौथा भाग निकालेंगे। तो ये आ रहा है हमारा साढ़े नौ इंच, ठीक है। तो चेस्ट का चौथा भाग लेंगे साढ़े नौ इंच और डेढ़ इंच और लेंगे मार्जिन का। देखिए मार्जिन चाहे तो आप दो इंच भी रख सकते हो या डेढ़ इंच भी रख सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, ठीक है। यहाँ से अब इसको मिला देंगे इस तरीके से। नीचे हम लेंगे कमर का नाप, ठीक है। तो कमर थी इकतीस इंच, तो इकतीस का चौथा भाग निकालेंगे। जैसे हमने चेस्ट का निकाला था ना, ठीक उसी तरीके से हम निकालेंगे चौथा भाग कमर का भी नाप। तो इंच टेप को मैंने दो बार फोल्ड करेंगे इस तरीके से। तो ये हो गया चौथा भाग। तो ये आ गया हमारा पौने आठ इंच, ठीक है। हम लेंगे कमर का नाप, तो कमर है पौने आठ इंच और फिर लेंगे डेढ़ इंच मार्जिन का और एक इंच हम और लेंगे क्योंकि बैक पार्ट्स में हमारी प्लेट्स आती है हाफ हाफ इंच की, ठीक है। तो एक इंच और लेंगे। अब इसको मिला देंगे इस तरीके से। ये मैंने यहाँ पे इसको मिला लिया है। अब हम यहाँ पे गोलाई देंगे फ्रंट की तरफ। तो यहाँ पे डेढ़ इंच की हम गोलाई देंगे इस तरीके से, ठीक है। और फिर यहाँ पे नेक विड्थ का नाप लेंगे। तो जो नेक की विड्थ है वो मैं दो इंच रख रही हूँ। देखिए अगर आप डोरी लगा रहे हो तो आप सवा दो इंच भी ले सकते हो, ठीक है, लेकिन डोरी सवा दो इंच भी ले सकते हो। यहाँ पे मैं डोरी नहीं लगा रही हूँ तो मैं यहाँ पे दो इंच ले रही हूँ नेक की जो विड्थ है। और अब तैयार ब्लाउज़ की लेंथ थी हमारी साढ़े आठ इंच, तो यहाँ साढ़े आठ इंच पे मैंने निशान लगाया, ठीक है। और तीन इंच हम और लेंगे इसकी चौड़ाई, नेक की जो चौड़ाई है वो लेंगे हम, नेक की विड्थ रखेंगे तीन इंच और इसकी विड्थ रखेंगे तीन इंच। और अब इसका ये बॉक्स बना लेंगे इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे राउंड शेप दे देंगे इस तरीके से।
फ्रेंड्स, इस तरीके से हम गोलाई दे देंगे। तो ये मैंने बैक पार्ट्स का नाप ले लिया है और यहाँ तक अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी cutting कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने बैक पार्ट की cutting कर ली है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे अब हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे belt blouse की। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हाफ इंच हाई हुक की पट्टी का ले लेंगे एक्स्ट्रा। फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने हाफ इंच हाई हुक की पट्टी का ले लिया है और यहाँ से मैं फ्रंट पार्ट की cutting कर रही हूँ, ओपन साइड से कट कर रही हूँ, ठीक है। आप चाहे तो इसे फोल्डेड साइड से भी कट कर सकते हो, लेकिन मैं हाई हुक की पट्टी रख रही हूँ इसीलिए इसे ओपन साइड से कट कर रही हूँ। आप चाहे तो फोल्डेड से भी कट कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे कि बैक पार्ट्स को इसके ऊपर रखेंगे और सबसे पहले हाफ इंच छोड़ते हुए हमें इसके ऊपर रखना है, ठीक है। ये हाफ इंच छोड़ना है हमें और इसके ऊपर रख के सबसे पहले इसकी एज इट इज़ मार्किंग कर लेंगे, ठीक है। नेक की मार्किंग नहीं करनी है। फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने एज इट इज़ इसकी मार्किंग कर ली है बैक पार्ट्स की, ठीक है। नेक की मार्किंग नहीं कर नहीं की है। ये अब हम क्या करेंगे, देखिए belt blouse बनाते हैं तब नीचे से हम एक इंच और लेते हैं एक्स्ट्रा, ठीक है, क्योंकि belt blouse में एक इंच और लेते हैं एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे मैं एक इंच और ले रही हूँ, जैसे मैंने वन इंच एक्स्ट्रा ले लिया है, ठीक है। और अब हम लेंगे यहाँ से, क्योंकि बैक पार्ट में tucks डालते हैं तब हमारा फ्रंट पार्ट थोड़ा छोटा हो जाता है, तो इसीलिए ऊपर की तरफ मैं हाफ इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ और नीचे से हम लेंगे वन इंच एक्स्ट्रा। ये क्यों लिए हैं, क्योंकि जब हम tucks डालते हैं फ्रंट पार्ट में तो हमारा जो कपड़ा है वो छोटा पड़ जाता है, ठीक है, इसीलिए हम इसके मार्जिन के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हैं। तो यहाँ से मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा ले लिया है मेज़रमेंट, तो यहाँ से मैंने मार्जिन के लिए थोड़ा और मार्जिन ऐड किया है, ऊपर से हाफ इंच लिया है और नीचे से वन इंच लिया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे आर्म होल की तरफ गोलाई देंगे। किस तरीके से देते हैं, देखिए सबसे पहले हम शोल्डर नाप लेते हैं। तो शोल्डर थे हमारे साढ़े पाँच इंच और आर्म होल लेंगे फिर छः इंच आर्म होल थे।
ठीक है, छः इंच आर्म होल थे। तो अब हम यहाँ पे एक इंच की गोलाई देंगे, क्योंकि हाफ इंच यहाँ पे हम एक इंच की गोलाई देंगे, ठीक है, फ्रंट पार्ट की तरफ, क्योंकि बैक पार्ट में हम डेढ़ इंच की गोलाई देते हैं तो फ्रंट पार्ट में हम वन इंच की गोलाई देते हैं। तो इस तरीके से हम वन इंच की गोलाई देंगे, ठीक है। और फिर हम लेंगे, फिर लेंगे गले का नाप, फिर हम यहाँ पे लेंगे गले का नाप, ठीक है। तो यहाँ से नेक की विड्थ रखूँगी मैं दो इंच, क्योंकि मैंने बैक पार्ट में भी दो इंच ही ली थी, ठीक है। और आगे का जो गला था वो आया था हमारा छः इंच, और यहाँ पे भी मैं छः इंच ले रही हूँ। और इसकी विड्थ रखी है मैंने तीन इंच, आप चाहे तो ढाई इंच भी ले सकते हो, ठीक है। और अब इसका एक बॉक्स बना लेंगे और इसमें हल्का हल्का राउंड शेप दे देंगे हम इस तरीके से, इस तरीके से। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक मार्किंग कर ली है हमने। तो अब हम सबसे पहले इसकी cutting कर लेते हैं, फिर हम बेल्ट का नाप लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने फ्रंट पार्ट की cutting कर ली है। तो अब हम यहाँ पे बेल्ट का नाप लेंगे, ठीक है। तो देखिए बेल्ट का नाप किस तरीके से लेते हैं कि यहाँ से हम सबसे पहले लेंगे tucks पॉइंट का नाप। तो यहाँ से अड़तीस चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग tucks पॉइंट लेंगे, सवा ग्यारह पौने ग्यारह इंच, ठीक है। आप चाहे तो साढ़े दस भी ले सकते हो, मैं यहाँ पे पौने ग्यारह इंच ले रही हूँ, ठीक है। और फिर यहाँ पे बेल्ट का नाप लेंगे नीचे। तो बेल्ट का नाप कैसे लेते हैं, आगे की तरफ ले रही हूँ मैं साढ़े, आगे की तरफ ले रही हूँ चार इंच और बीच में से लेंगे साढ़े तीन इंच, नीचे की तरफ भी हम लेंगे साढ़े तीन इंच, ठीक है। तो अब हम इन तीनों को मिला देंगे। ये हमने बेल्ट के लिए मार्किंग कर ली है इस तरीके से। तो अब हम इसकी cutting कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने बेल्ट की cutting कर ली है। तो अब हम यहाँ पे tucks डालेंगे आगे की तरफ, ठीक है। तो आगे की तरफ tucks किसे डालते हैं, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे इंच टेप का लेंगे सेंटर। इस वाले tucks डालने के लिए इंच टेप का सेंटर लेंगे और यहाँ पे एक मार्क करेंगे इस तरीके से। और इस वाले tucks की लेंथ लेंगे हम तीन इंच, ठीक है। इसकी लेंथ लेंगे तीन इंच।
तो मैं ले रही हूँ चार इंच, नीचे वाले tucks के लिए विड्थ में चार इंच ले रही हूँ और इस वाले tucks के लिए लेंथ ले रही हूँ दो इंच। और यहाँ पे देखिए इन दोनों के बीच में दो इंच का गैप आ रहा है, तो यहाँ पे भी हम दो इंच का दो इंच पे मार्क करेंगे इस तरीके से, ठीक है। और पीछे वाले tucks के लिए यहाँ से मैं लेंथ में ले रही हूँ डेढ़ इंच और इसको इससे मिला देंगे इस तरीके से। और यहाँ पे भी मैं लूँगी दो इंच इस तरीके से, ठीक है। और इसको आर्मोल से इस तरीके से मिला देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा एक गोल राउंड सर्कल बनना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने फ्रंट पार्ट की कंप्लीट cutting हो चुकी है, हमारी बेल्ट की भी cutting हो चुकी है और tucks भी लग चुके हैं। फ्रेंड्स, अगर यहाँ तक आपको कोई भी बात समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। तो अब हम स्लीव्स की cutting करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, स्लीव्स की cutting करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करते हैं कि बैक पार्ट्स के आर्मोल का नाप लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं इंच टेप की सहायता से आर्मोल का नाप ले रही हूँ कि टोटल हमारा आर्मोल कितना आ रहा है। तो ये हमारा आर्मोल आ रहा है, फिर से बता देती हूँ आपको, यहाँ से हमारा आर्मोल आ रहा है साढ़े दस इंच आ रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ से फिर से आपको दिखा देती हूँ कि ये हमारा आर्मोल साढ़े दस इंच आ रहा है। तो देखिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दोनों कपड़ों को इस तरीके से अपोजिट साइड रख लिया है, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा कपड़ा कम पड़ रहा था तो इसीलिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा के कपड़ा अटैच कर लिया है, ठीक है। तो अब हम इसको फोल्ड कर देंगे इस तरीके से, ठीक है, दोनों को। तो दोनों को इस तरीके से फोल्ड करने के बाद में अब हम यहाँ पे स्लीव्स की cutting करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी लेंथ लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मुझे यहाँ पे स्लीव्स की लेंथ रखनी है साढ़े सात इंच। तो यहाँ पे साढ़े सात पूरा आ रहा है, तो साढ़े सात इंच पे। तो देखिए यहाँ पे लेंथ लिए साढ़े सात इंच स्लीव्स की और फिर हम यहाँ पे लेंगे आर्मोल। तो आर्मोल आया था हमारा पौना दस इंच, साढ़े दस इंच, तो साढ़े दस इंच आर्मोल लेंगे, पूरा पूरा है। और फिर इसका बॉक्स बना हुआ है, देखिए बॉक्स बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे कि इसको हम तीन इंच पे डाउन करेंगे, ठीक है, क्योंकि थोड़ी बड़ी स्लीव से इसको इसको तीन इंच पे डाउन करेंगे और ऐसे करके तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पे स्लीव्स की राउंड शेप देंगे हल्की हल्की। तो स्लीव्स का राउंड शेप देंगे इस तरीके से। और नीचे भी हम स्लीव्स राउंड लेंगे। तो जो हमारा मोरी आई थी वो आई थी साढ़े पाँच इंच और डेढ़ इंच और लेंगे सिलाई वाले मार्जिन के लिए। तो टोटल हो गया हमारा सात इंच। तो इससे मिला देंगे इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी स्लीव्स की शेप आ चुका है। तो अब हम इसकी cutting कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने स्लीव्स की cutting आगे की तरफ आर्मोल की तरफ गोलाई देंगे। तो सबसे पहले इसको ओपन करके रख लेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे हम गोलाई देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे स्लीव्स का सेंटर है तो मैंने मार्क कर लिया है ताकि आपको पता रहे, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे आर्मोल की तरफ गोलाई देंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ से वन इंच लेंगे इस तरीके से, ठीक है। और पीछे की तरफ हम लेंगे ढाई इंच, तो यहाँ से ढाई इंच लेंगे और बीच में से हाफ इंच की गोलाई देते हुए इन तीनों को मिला देंगे इस तरीके से। देखिए इस तरीके से हम गोलाई देंगे हाफ इंच की यहाँ तक। तो देखिए ये हाफ इंच की हम cutting कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये हमने हाफ इंच की cutting कर ली है और यहाँ पे आर्मोल की तरफ गोलाई भी आ चुकी है, एकदम परफेक्ट गोलाई आई है। इससे क्या आता है, हमारे आर ब्लाउज़ के आर्मोल के अंदर झोल बिल्कुल भी नहीं आता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्लीव्स की cutting कर ली है। अगर कोई भी बात समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। और अब हम इसको मेन फैब्रिक पे कट कर लेते हैं सारे पार्ट को, ब्लाउज़ के सारे पार्ट को मेन फैब्रिक पर कट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, मैंने मेन फैब्रिक पे इस सारे पार्ट को कट कर लिया है, ब्लाउज के बैक पार्ट को, स्लीव्स को, फ्रंट पार्ट को, बेल्ट को, सभी को कट कर लिया है। तो देखिए यहाँ पे अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं इजी तरीके से जो भी blousecutting की वीडियोज़ अपलोड करूँ स्टिचिंग की, वो आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।